Good morning student, चलिए, नमस्कार दोस्तों जैंद, चलिए, हम ने आप लोगों को क्या पढाया था, रस क्या पढाया था, रस में क्या पढाया थे, पार्ट नम्मर 2 में जो दिये थे, आपको दिये थे, रस की निस पत्ति, क्या दिये थे, तत्तो दिये ठीक है रस की निस्पत्ति यवं रस के तत्तो में मेरे भया आप लोगों को बताये थे कि रस कैसे बना था तो कोगो बेद बताये थे मेरे दोस्त चार पहले वाले बेद का नाम बताये रीग बेद पहले वाले का नाम रीग बेद दूसरे वाले का नाम अथर बे दूसरे वाले का नाम क्या रहेगा अथरवेद रहेगा ठीकत चलिए पहले वाले का नाम रीगवेद दूसरा वाला यजूरवेद तीसरा वाला सामवेद चौथा वाला चौथा वाला बोलिये हो अथरवेद चौथा वाला अथरवेद बताये थे कि रीगवेद थे क्या लिय क्या लिया भाईया हमने बताया था कि रस के आचारे या रस के मुनी काउन माने जाते हैं भारत मुनी देखिए रीगवेद से क्या लिया और बिनव को लिया रीगवेद से क्या लिया मेरे दोस्त अभिनव को लिया फिर इसके बाद यजुरवेद से क्या लिया समवाद को लिया सामवेद से क्या लिया गीत को लिया यजुरवेद से क्या लिया रस को लिया इन सबी को मिला कर एक पुष्टक की रचना कर दी उस पुष्टक का नाम रखा गया क्या मेरे बाई? नाट्य सास्त्र उस पुष्टक का नाम क्या रखा गया मेरे दोस्त नाट्य सास्त किसने इसकी रचना की बरत मुनी निकी बताये थे कि नाट्य सास्त के कवथे अध्याय में छठे अध्याय में किसका वरणन मिलता है मेरे दोस्त रचसब्द का वरणन मिलता है किसका वरणन मिलता है रचसब्द का इस अब आमने आप लोगों को का किया था बता दिया था चलिए फिर आगे पढ़ाये थे क्या रस के तत्तों क्या पढ़ाये थे रस के तत्तों अगला एडिंग बना लिजे रस के तत्तों बना का लिजे उपढ़ा दिये हैं देख लिजे रस के तत्तों में मेरे दोस्त क्या क्या होते हैं तो रस के तत्तों को कितने भाग में बाटा गया था च्यार बाग में पहला वाला अस्थाई भाव बताएं दूसरा वाला विभाव बताए थे दूसरा वाला क्या था विभाव तीसरा वाला अनुभाव चौथा वाला क्या बताए थे संचारी भाव क्या बताए थे संचारी भाव अस्ताई बाव की संख्या, नो बरतमुनी के अनुसार, आठ, नो अबरतमुनी के अनुसार, आठ, फिर बिबाव की संख्या कितनी, दू, अनुभाव की संख्या, चार, संचारी बाव की संख्या, तैंतिस, परंतु, छल नामक, संचारी बाव को किसने जोडा था, अचार्य बानुदेव ने तथा औरी क्या पताये थे मेरे दोस्त तो पताये थे कि संचारी बाव को विचारी बाव के नाम से जाना जाता है तथा और पताये थे संचारी बाव में कि कौन सा ऐसा संचारी बाव है जो अस्थाई बाव में रहता है या कौन सा ऐसा अस्थाई बाव है ज संचारी बाव में रहता है तो निर्वेद नामक अस्थाई बाव मेरे दोस्त किसमें रहता है संचारी बाव में रहता है या निर्वेद नामक संचारी बाव किसमें काम करता है या अस्थान गरान करता है अस्थाई बाव कोई दिक्कत आगे बढ़ते हैं अनुबाव को हमने कितने बाग में बाटा था चार कितने बाग में चार कितने बाग में मिर भाईया चार बाग में बाटे थे ठीक है जब चार बाग में बाटे थे तो कौन कौन था पहला वाला काई कानुबाव दूसरा वाला वाची कानुबाव तीसरा वाला मानसी कानुबाव चाउथा वाला क्या मिलेगा आपको सत्विक अनुबाव जो मन से किये जाए मानसी किया अहारे अनुबाव कहे जाएंगे शरीर के द्वारा की गई की द्वारा प्रस्तूत किये जाएं जैसे नायक नायका का मिलेने के बाद चुम्बन करना, क्या करना? चुम्बन करना, इस अब किसमें आएगा? उसी में आएगा, किसमें? काईक में आएगा, और ही लास्ट वाला है सात्वी कनभाव, लास्ट वाला सात्वी कनभाव, और वे अनभाव जो सरीर के द्वारा किया जाए परन्तु एका एक किये जाएं उन पर नहीं शरीर का नियंतर नड़ा रता है और नहीं मनुस्य का नियंतर नड़ा रता है उसको कौन सा अनुभाव कते हैं सात्विक अनुभाव को आप लोगों को आस्रय और उद्धीपन बताना है तो अनुभाव या पहले हेडिंग बना लिजे विभाव क्या विभाव पहले आप हेडिंग बना लिजे मेरे दोस्त क्या विभाव क्या करिये विभाव चली दीख नहीं रहा है तो आपको फिर से नीचे बना देते हैं हेडिंग बना लिजे आप लोग क्या विभाव आप व प्रकार का होता है दू प्रकार का पहला वाला बोलिए आस्र पहला वाला का मिलेगा आलंबन भी भाव दूसरा वाला क्या मिलेगा उद्धीपन भी भाव चलिए अब बताये थे आलंबन भी भाव कितने प्रकार का दू प्रकार का पहला वाला आस्रया लंबन दूसरा वाला विसया लंबन चलिए फिर बताया थे कि उद्धीपन मेरे भैया कितने परकार का होता है दू परकार का पहला वाला उद्धीपन स्वकिय उद्धीपन आद दूसरा वाला परकिय उद्धीपन दूसरा वाला परकियय उद्धिपन ठीक है चलिए अब देख लेते हैं WA उद्धिपन और परकियद दीपन ठीक है ideal है उसरा यह आलम बन किसे करते हैं पहले हमको बताईए अस्थाइब भाव जानगे हैं जानगें आप लोग नअ चलिए ठीक है तब बताईए अस् बल्ली हाँ इसे चलिए सुन लेते हैं मैं भी बता देता हूं कि अस्थाई भाव वे भाव होते हैं जो किसी नायक नायका या किसी पाठक या किसी सुरोता के मन में का होते हैं सुसुपता वस्ता में बैठे रहते हैं परंतु उचित कारण आ जाने पर क्या हो जाते हैं उद् अस्थाई बाव को जन्म देने वाली क्रिया या कारण क्या कलाता है मेरे विभाव क्या कलाता है विभाव कितने परकार का दू पहला वाला आलंबन दूसरा वाला उद्धीपन पहला आलंबन विभाव दूसरा वाला उद्धीपन विभाव आलंबन भी वाव कितने परकार का होता है कितने परकार का होता है दू परकार का पहला वाला आसरा आलंबन दूसरा वाला विसरा आलंबन अब कहेंगे कि आलंबन का होता है तो नायक या नाइका दूनों आलंबन हो सकता है कभी नायक आलंबन होगा कभी नायक कुद्धिपन ह तो कभी क्या होगा नायक की चेश्टाएं नायक की बनावट नायक की सुन्दर्ता नायका की सुन्दर्ता चलिए देख लेते हैं आलंब का अर्थ होता है भिया उस पर टिकाव करना का करना टिकाव उसी पर जो बन जाएं उसी पर आस्रित हो जाएं उसी को का कते हैं आलंबन देखिए आलंबन मेरे भैया कितने परकार का दूपरकार का आलंबन किसे कते हैं चलिए देख लेते हैं आलंबन किसे कते हैं देखिए जब भी रस में या जब कभी भी रस में क्या करना विभाव को दूबाग में बाट दिये हैं आलंबन में आसरे आलंबन किसे कते हैं आश्राय आलंबन किसे कहते हैं आराम से देख लिजें ठीक है आश्राय आलंबन किसे कहते हैं तो जिसके मन में जिसके मन में काओ जिसके मन में बाव जगे जिसके मन में बाव जगे क्या कहलाएगा आलंबन कहलाएगा आश्राय कहलाएगा जिसके मन में बाव जगे वह क्या का लाएगा आश्रय अलम गोई यह जिसके कारण मन में बाव जगे दूसरा वाला जिसके कारण मन में बाव जगे, क्या कहलाएगा? विशाय. जिसके मन में बाव जगे, क्या कहलाएगा? आस्रय. जैसे. अब कहेंगे कि उद्धीपन का है? तो देखिए. अस्थाई बाव को जगरित करने के बाद उसको उद्धीपन करने वाली क्रिया क्या कहलाती है? उद्धीपन. उद्धीपन भी कितने परकार का? दू परकार का. अस्थाई बाव को जगरित करने के बाद उसको उद्धीपन क कितने प्रकार का होता है दू स्वकी उद्धीपन और थात अपने द्वारा किया गया उद्धीपन क्या कलाएगा स्वकी पर की उद्धीपन क्या कलाएगा दूसरों के द्वारा किया गया उद्धीपन क्या कलाएगा पर की उद्धीपन जैसे एक उदारं सुनिए और यह जी गए थे उस सोयंबर में आव उसी समय क्या कर रही थी अपना देखी किस को किसको देखी स्री राम को देखी किसको देखा स्रीटा ने देखा किसको देखा स्री राम को देखा अर्थात अपने प्रेमी को देखा ठीक है और उसी अस्थान पर एक पंक्ती लिखी जाती है क्या देख लेती है उस पंक्ती इसको मिटा दे मिटाने के बाद लिख देते है ठीक है चलिए पंक्ती में क्या लिखा जाता है देखी पंक्ती में लिखा जाता है मेरे भैया कि राम के रूप देखिए राम के रूप नियारती जानकी कंगन के नग की परचाई राम के रूप नियारती जानकी कंगन के नग की परचाई फिर दूसरा लाइन याते सबी सुधी बूल गई कर टेक रही कर टेक रही पर टारत ना ही ठीक है देखिए इसमें आपको एक ही उदारण में मच्चारों समझा देता हूँ अराम से एकदम अच्छे से देखिए विबाव किसे कहते हैं मेरे बैया तो वे बाव जो अस्थाई बाव को जागरित करने का काम करें क्या कराता है विबाव कितने परकार का? दू परकार पहिला वाला आलंबन विबाव मेरे दोस्तों कितने परकार का? दू पहिला वाल आश्राय आलंबन दूसरा वाला विशाय आलंबन पीर दखिये उद्धीपन किसे कहते हैं तो वे गुन या वे बाव जो अस्थाई भाव को जागरित करने के बाद मेरे दोस्त उसको का करे उत्यजित करने का काम कर दे उसे का कते है उद्धीपन उसे का कते है उद्धीपन और उद्धीपन कितने परकार का होता है दूपरकार का पहला वाला स्वकी उद्धीपन दूसरा वाला पर की कौन मर ला तो कि कई से मार देला तू ना मार पहले है उचलाने का काम करते हैं का करते हैं चलाने का काम करते हैं तो चलाने के बाद आप पुना का करने जाते हैं जग्रा करने जाते हैं तो जब परकी उद्धीपन का होता है दूसरों के द्वारा किया गया उद्धीपन उसे क काड़ाने का काम कर दिए उद्धिप्त करने का काम कर दिए दिर से उछालने का काम ठीक है जैसे तो अरे बस कही ना कपी बे चाहे तो कर देवे ना कपी बे तो हो ना कपी बुझा काम खतम तो का कि दूसरों के द्वारा उद्धिप्त किये और यह आप का कि यह उस काम को करन तो उसे कां कते हैं स्वकि उत्धीपन कते हैं जईसे समझे इसमें समझे राम के रूप नियारति जानकी मेरे दोस्तों सीता स्वध्यंबर का वरण और ने सीता स्वध्यंबर ज़ल Вам की रचनाकार अब भरणा का हो है कूलसी दास इसके रचनाकार काउन है? तुलसी दास हैं, देख लिजेगा आप लोग भी अराम से, सुनिए, राम के रूप नियारती जानकी, जानकी मतलब सीता, जानकी मतलब सीता, सीता क्या कर रही है? तो राम के रूप को नियारती मतलब देख रही है, सीता राम के रूप को क्या कर र त्वार्ण करने पर आलंबन भी बने गा देखर कंग की नग की परचाई काहां देख रही है तो कंगन पनियारति पनियारति जान की कंगन के नग की परचाई और थाथ सीता स्वयंबर में आए हुए भगवान स्री राम को सीता ने या सीता ने अपने प्रेमी राम को अपने कंगन के नग की परचाई में क्या कर रहे हैं मेरे दोस्त देख रही हैं अगला देखें याते सब इसुदी भूली गई देखत देखत अतनी बुला गलें अईसन बुला गलें भी आत की याति सब सुधी भूले गई देखते देखते ऐसे बूल गई हैं और कैसे देख रही हैं तो कर टेक रही पर टारत नहीं कर मतलब आत को टेक मतलब ऐसे ही लगा के कर टेक रही पर टारत नहीं उनकी भईय सीता को कुछ असर असर नहीं हो रहा है इतना तो समझ में आ गया होगा इसका अर्थ कि राम के रूप को माता जान की कंगन के नग की परचाई में देख रही है याते सब सुधि भूल गई और उनके देखने में उनको देखने में इतना उल्लीन हो गई है कि याते सब सुध बूल गई सुध बूद खो बैठी है कि हमको सोयंबर में जाना भी है कैसे बैठ कर देख रही है तो अपने हाथ को कर मतलब हाथ को टेक मतलब आलंब देकर बैठी है और रिका कर रही है उनकी सक्यां हिला रही है ए सिता चलबू अउराम जोवत हुआ तब नहीं जा रही है ठीक है तो देखिए अब इसमें हम बताएं कि जिसके मन में का हो बाव जगे क्या का लाएगा आसरे का लाएगा तो किसके मन में यहां पर बाव जगा है जानकी के मन में किसके मन में जानकी के मन में आप से पूछेगा इस पद्द को या इस लाइन को देक कर पूछे कि इसमें आसरय क्या है तो आसरय क्या हो जाएगा मेरे दोस्त सीता हो जाएगी कौन हो जाएगी सीता किसके मन में बाव जग रहा है प्रेम का सीता के किसके मन में सीता के मन में किसके कारण जग रहा है मेरे दोस्त राम के कारण जग रहा है किसके कारण राम के जाएंगे राम आशरय क्या हो जाएंगी सीता फिर कहेंगे कि उद्धीपन क्या है भाईया पूछ रहें तो उद्धीपन देखें क्या होगा उद्धीपन मेरे दोस्त क्या होगा बताएं पर्किय उद्धीपन दूसरा वाला स्वकी उद्धीपन उद्धीपन कितने परकार क दो परकार पहला वरा देखिए स्वकी उद्धीपन परकी उद्धीपन तो अपने द्वारा किया गया उद्धीपन क्या कालाएगा स्वकी उद्धीपन अपने द्वारा किया गया उद्धीपन क्या कालाएगा स्वकी तो सीता कहां पर देख रही हैं कंगन में कंगन की नग म कंगन के नग में देखना क्या हो जाएगा स्वकिय उद्धिपन राम को कंगन के नग में नग में देखना राम को कंगन के नग में देखना क्या हो जाएगा स्वकिय उद्धिपन हो जाएगा अब कहेंगे कि पर किये उद्धिपन का है तो राम को इतना देख लिए इतना दे तो राम का मुस्कुराना राम का तिर्ची नजर करके देखना राम का हसना इस सब क्या हो जाएगा परकी उद्धीपन हो जाएगा और तभी समझ में आ गया होगा मैं आसा करता हूँ कि आप लोग विभाव को मेरे भाया अच्छी परकार से कालिये होगे समझ लिए होगे देखिए विभाव कितने परकार का दू पहला वाला आलंबन दूसरा वाला उद्धीपन आलंबन विभाव कितने परकार का दू आसरे आलंबन विशाय आलंबन उद् स्वकी दूसरा वाला पर्की अपने द्वारा किया जाए स्वकी दूसरों के द्वारा किया जाए पर्की जिसके कारण मन में भाव जगे विसर जिसके मन में भाव जगे आसर है किसके मन में जगा सीता के सीता का हो गई आसर है किसके कारण जगा राम के कारण राम क्या हो गई बिस है राम को अपने कंगन के नग में कौन देख रहा है सीता तो सीता को उद्धिप्ट करने का काम कौन कर रहा है राम की परचाई और राम का कंगन आज देख रहे हैं तो कैसे राम कर रहे हैं राम भी मुस्कुरा रहे हैं और तिर्ची नजर करके का कर रहे हैं देख रहे ह तो राम का मुश्कुराना, राम का तिअपशी नजर करके देखना क्या हो जाएगा, पर की हुद्धीपन, और ही इसमें क्या पुछता है तो देखिये, अस्ताई बाव पुछता है, उस ंब बताएंगे कब, जब आगे पढाएंगे रसको तब, जब रसको पढाएंगे चलिकर हो जल्दी से इसको इसकी इसको करूँगा मेटाने के काम करूँगा छलिए ठीक है आप लोग बता दीजिए अनुभाव कितने प्रकार का होता है तथा कौन-कौन सा होता है चलिए जल्दी जल्दी आप लोग लिखने का और देखने का काम करें ठीक है अनुभाव देख लेते हैं क्या होगा बिया अगला टापिक आपका बनेगा अनुभाव अनुभाव किसे कहते हैं तो अनुभाव को हमने पिछली वाली वीडियो में मेरे दोस्तों बहुत अच्छी परकार से समझाया था ठीक है आसा करता हूँ कि आप लोग घर से तो पढ़ कर आये ही होगे अनु का अर्थ है पीछे या बाद में आने वाला पीछे या बाद में आने वाला बाव का अर्थ है बाव अर्था वे भाव जो अस्थाई बाव या बिबाव के जागरित हो जाने के बाद पीछे से आये उससे क्या कते हैं अनुबाव कते हैं उससे क्या कते हैं अनुबाव कते हैं अनुबाव कितने परकार का होता है मेरे दोस्त चार परकार का होता है कितने परकार का चार परकार पहला वाला काईक अनुभाव पहला वाला काईक अनुभाव दूसरा वाला वाचिक अनुभाव दूसरा वाला वाचिक अनुभाव तीसरा वाला मानसिक या आहार्य अनुभाव चौथावला क्या बनेगा सात्विक अनुभाव चौथावला सात्विक अनुभाव चौथावला मेरे भैया बन जाएगा सात्विक अनुभाव कोई दिकत जो सरीर के द्वारा किया जाए या वे अनुभाव जो सरीर के द्वारा क्रिया करके प्रस्तूत किये जाए उसे कौन सा अनुभाव काईक अनुभाव जैसे प्रेमरस में परिलित होने के लिए नायत और नायका का चुम्बन करना तिर्छी नेतर से कटाक्ष करना किसके अंतर गताएगा काईक अनुभाव के अनुभाव जैसे तु धर्ती पर चाहे जहां भी रहे तुझे तेरी खुस्बू से पहचान लूँगा बोल कर प्रस्तूत करें वाचिक अनुभाव एक ऐसी लड़की थी जिसे मैं प्यार करता थ वाचिक अनुभाव इस अब किसमें आएगा इस रेसमी पाजेव की जनकार के सदके जिसने बेजा है उस दिलदार की सदके वाचिक अनुभाव यतना सुनले के बाद तो गदगद होई जहीं है एकदम उनके मन में भया लगी कि बस एसे निक्क नोईलना तो मन में आ गया क प्रेम का बाव उसको रस में पढ़ेंगे तो कांसा बाव रती का बन जाएगा रती नायक या नायका ने शरीर के द्वारा क्यों कि चेस्टा की या इच्छा की का हिकगं बाव जरूर कटाःच हकिया होग और नइत Nurse some और फिर इसके बाद और के प्रस्टूत किया हम नहीं रह पाएंगे आपके विना कैसे हो पाएगा इक एसमें जाएगा वाची कनवाव ऐसा आप कुछ बोल देंगे क्यों प्रसंद हो जाएंगी ठीक है मादेवी जी अमादेवी जी प्रसंद हो जाएंगी ता आप पर एकदम बारो फूल वर्साने लगेंगी वाची कनवाव बोल के प्रस्टूत किया जाए जो अनुभाव जब बोल देंगे तो अराम से भयाव का हो जाएंगी प्रसंद हो जाएंगी अग कहां से प्रसंद होंगी तो मन से जब मन से प्रसंद होंगी तो मन में भया का हो जाएगा मन से बनेगा मानसी या आहार्य अनुभाव या वे अनुभाव जो मन के द्वारा प्रस्थूत किया जाए उसे का कहते हैं मानसिक तहितनाव बात सुन के भई या गदगद बाणी कि कुछ चुक यह तयार हो जाएं कौंसा अनुभाव मानसिक अनुभाव फिर उसके बाद आपको मिलेगा कौंसा अन अनुबाव सात्विक अनुबाव वे अनुबाव होते हैं जिस पर किसी का वस या अधिकार नहीं होता है एका एक आते हैं कब आते हैं एका एक कब आ जाते हैं एका एक आ जाते हैं इस पर भैया किसी का वस या अधिकार नहीं होता है इस पर किसी का वस या अधिकार नहीं होत है अईसे अनुभाव में कौन-कौन आते हैं तो सात्वी का अनुभाव की संख्या मेरे दोस्त कितना होती है आठ कितना होती है आठ चलिए पहला वाला मिलेगा इस्तंब पहला वाला का मिलेगा इस्तंब पहला वाला इस्तंब मिलेगा देखिए पहला वाला इस्तंब मिलेग दूसरा वाला क्या मिलेगा स्वेद मिलेगा पहला वाला इस्तंब मिलेगा दूसरा वाला स्वेद मिलेगा तीसरा वाला स्वरबंग मिलेगा स्वर बंग मिलेगा चाउथा वाला आपको क्या मिलेगा देख लेते हैं तो चाउथा वाला मिलेगा वय वरणया वय वरणया सही है वय वरणया मिलेगा पचमा वाला असरू मिलेगा छठमा वाला कंप मिलेगा सातमा वाला रोमांच मिलेगा सात्मा वाला का मिलेगा रोमान्च मिलेगा आठमा वाला क्या मिलेगा मेरे दोस प्रलय मिलेगा सात्मा वाला क्या मिलेगा प्रलय सात्मा अनुबाव मेरे भैया कितने परकार के आठ पहला वाला इस्तम्द दूसरा वाला स्वेद तीसरा वाला स्वरभंग चौथा वाला वैवर्ण पांचमा वाला असरू छठा वाला कमपन सातमा वाला रोमांच आठमा वाला प्रलय आठमा वाला का मिलेगा? प्रलय चलिए अराम से दिख लेते हैं सबी को बारी-बारी से कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं ना है पीछे पीछे एकदम सांतीस बैटे हैं अगर पूछब अगर करा चूल चालतू पूछब नाई तो जनता हुआ लोगों का करी लाम? ठीक है? चलिए देख लेते हैं पहला वाला आपको का मिलेगा? अस्तम्ब अर्था वे सात्त्विक बाव जिसमें ब्यक्ति एका एक इस्तम्ब एकदम ना कल जला ठकवा गी लगा एकदम अस्तम्ब की तरह खंबे की तरह खड़ा हो जाए उसे क्या कते हैं? इस्तम्ब कते हैं अब यह कोई ऐसा काम कर रहे हैं एका एक कोई आकर इतना तेजी से डाट दिया चाहे तो ऐसी आवाद सुनाई दी एका एक पसीना छुटने लगता है oh my god का था एका हो जाएगा बैया स्वेद एका एक पसीना आ जाए तो उसे कहा कहेंगी स्वेद आगे देखिए कभी-कभी आप एका एक एक एकांत में गान घाना का रहे हैं, मानलीजिय कोई भी घाना ठीक है आगाना गाते समय कोई या जता इसरान्लीक कर ले कर ऑने। को मतलब आप एकदम खुश बाटी सब कोई खुश उसबाई व्येँ याग नंब भण से अच्ऊनों काम गठणा गई इकांडव लेकांत चुशए तो तो आर गईल प्रेमी का एकदम गईल छोड़ के जात्यों कर भिया होते हैं तो भया एकदम मुह का रंग यानि आपके चेहरे का रंग का करेगा उतर जाएगा या फीका पड़ जाएगा उसे का कते हैं वैवाण आई इतना सुनता सुनत हो करेजवा फिट के लगबार हो वे आउसू तो एकदम जनाई की इकदम साराबोर से ना लेला आशू से का आजाएगा अशू फिर इसके बाद का आजाएगा कंपन कोई के को का में यस है कौई आक़ डाट दिया एक्दम एकाएक का करलें पते हैं कम्पन कर ले रखते हैं तो उसरी को कह करते हैं कम्पन आप देखें रोमांचि की हैं तौण से करते हैं तो यह आ ऐसा काम करते रहे ज़नों मैं मंजा आवाँ हां चला कुछ ना करिया हूँ हम देख लेम ना का चला गुम ले आवल जा मजा आवा था मार एकदम क्रिकेटर में बीराट कोली मारत बाने चार गेना में छो छक्का दस गेना में 20 छक्का ठीक है इका मिलेगा रोमांच कुछ गलत बोले हैं इसमें आप लोग बताईएगा ठीक ह है आगे देखिए फिर इसके बाद आपको का मिलेगा रोमांच में नायक नाइका एकदम चुम्बन कर रहे हैं रोमांच आ तब ले बाओ जी आगी ना खोसना एकदम बढ़ियां से बोजी लेके तो कहीं बाओ कहीं यारिया आओ तो इका बजाएगा रोमांच किसमें बद बद earthquake कम्प में फिर इसके बाद अश्रुप बताइदी हैं जब बाकुण डाटेंगे तभ्याग जब कबाकि बाओ तो कहीं आँ है यहां तो किसमें बदाल जाएगा अश्रु में बदाल जाएगा वढशन में बदल जाएगा वैवर्न में बदल जाएगा में करत वे कह वहीं में आज़ें बाउ डटना वैवन मूख का आपके चेहरे का रंका हुआ उतर गया ठीक है । अचाहें तो कि प्रेमी प्रेमिका के बीच में ऐसा मत हो जाती है कि उसमें लज्जा फिल होने लगती है महसूस होने लगता है गलानी महसूस उसी को कते हैं वैवन आप उसस कि उस समय ऐसा लगता है कि सब कुछ नश्ट हो चुका है उसी को का कते हैं मेरे दोस्त प्रलय कते हैं क्या कते हैं प्रलय अनुभाव कितने परकार का होता है अनुभाव किसे कते हैं यह सब मैंने पिछली वीडियो में भी पढ़ाया इस वाली में तो पूरा एकनम के साथ परिवासा के साथ अच्छी परकार से पढ़ा दिया है और ही अगले दिन आपको अग्रेट टापी के साथ मिलेंगे चलता हूं मिलेंगा अगले एपिसोड में जैंद